हे गाईज कैसे हैं आप उम्मीद करता हूँ आप सबी अच्छे होंगे आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हाओ टो हाइड एप से हाइड एप करेंगे आप अपने इस फॉन में कैसे एप्लिकेशन को हाइड कर पाएंगे छुपा पाएंगे होम स्क्रीन से वीडियो क आपको स्क्रीन पर जाना होगा और यहां से टू फिंगर से पिंच आउट कर देना है नेक्स्ट यहां से डेक्स्टॉप सेटिंग पर क्लिक करना होगा और यहां से सबसे ऊपर आपको मिल जाता है हाइड एपस तो हाइड एपस पर क्लिक करना होगा आपको और यहां से का एक password set करना है तो पहले double has और four digits का आपको password तो seven eight seven eight यह मैंने डाल दी है ओके यहांसे कर देना है अब यहांसे आपका password दिखा देता है कि आपने यह password डाला आए तो double has seven eight seven eight तो आई remember कर देते हैं ओके next आपको plus के icon पर click करना होगा और यहांसे किस application को आप hide करना चाहते हैं चुपाना चाहते हैं तो अभी हम एक Facebook को हाइड करके दिखाते हैं आपको Facebook पर मैंने किलिक कर दिया है और यहसे confirm कर दिया है अब confirm करने के बाद यहां से आपको वेक जाना है अब यहां से आपको Facebook एप्लिकेशन नहीं दिखाई देगा अब आप इस application को कैसे स्टो करा पाएंगे कैसे आप home screen पर चला पाएंगे इसके लिए आपको two finger swipe करना है उपर की और इस तरह के सामने कुछ इस तरह का interface आता है और आपने जो password डाला है double has 7878 जैसे आपने डाला है यहाँ पर आपका application आ चुका है अब आप यहाँ से easily इसे use कर सकते हैं अब आपको इससे unhide करना है तो आप कैसे कर पाएंगे तो unhide करने के लिए आपको ऐसे से पहले back कर देते हैं फिर हम आपको दिखाते हैं इससे unhide आपको कैसे करना है so guys close app तो यहाँ पर three dot पर click करना होगा select पर click करना होगा जितने application आपको unhide करना है तो हम अभी एक कोई करेंगे एक ही है और यहां से export पर click करेंगे फिर export कर देंगे तो यह हमारा application unhide हो चुका है और यहां पर आपका show होता है तो इस तरी के से आप अपने phone में application को hide कर सकते हैं और unhide कर सकते हैं तो आज की इस वीडियो में इतना ही है दोस्तो मिलते हैं एक next interesting वीडियो के साथ